दोस्तों, मैं हूं आसिफ शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज मैं आप लोगों के साथ September महीना में rose plant का केयर क्या होना चाहिए उसके बारे में अपडेट देंगे दोस्तों। ये देखिए, September महीना का अपडेट देने से पहले आप लोगों के साथ मैं कुछ चर्चा कर लेता हूँ दोस्तों। सबसे पहले तो इस प्लांट को दिखा लेते हैं। प्लांट में जो फ्लावर है और फ्लावर के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को जानकारी दे देते हैं। ये एक हाइब्रिड टी रोज है। हाइब्रिड टी रोज का ये ग्रैंडिफ्लोरा वैरायटी का है। ग्रैंडिफ्लोरा का जो फ्लावर होता है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, बिगेस्ट साइज़ के फ्लावर होते हैं दोस्तों। और देखिए ये जो एक ब्रांच आए हैं, ये देखिए दोस्तों, एक ब्रांच आए हैं, सिंगल ब्रांच में कितने सारे फ्लावर है। देखिए दोस्तों, इसमें आप भी गिन पा रहे हैं, इसमें इलेवन फ्लावर है। देखिए दोस्तों, बहुत अच्छा से देखिए, बार्स लेके इलेवन फ्लावर है। और साथ में ये जो एक ब्रांच है इसमें फोर है, तो इलेवन एंड फोर फिफ्टीन, ए एक सिक्सटीन सेवनटीन, और इसके बाजू से भी एक बर्ड्स है एटीन, और साथ में ये देखिए एक बर्ड्स नाइनटीन, और इसके साथ और भी बर्ड्स आने वाले हैं। तो ये जो नाइनटीन, ट्वेंटी या ट्वेंटी वन जो फ्लावर है एक ही साथ आपकी प्लांट में आ सकते हैं। आप अगर मेरा वीडियोस को अगर फॉलो करेंगे, जैसे मैं बताता हूँ वैसे ही आप अगर केयर करेंगे तो आपका फ्लावर प्लांट में भी ऐसे ही फ्लावर आएंगे, बहुत ज़्यादा फ्लावर आएंगे और आप अच्छा से गार्डनिंग कर पाएंगे दोस्तों। देखिए अभी rainy season है, बहुत ज़्यादा बारिश होते हैं, बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है। उसके बाद भी जो मेरा सॉयल है, सॉयल देखिए कितना अच्छा है, इसमें बिल्कुल भी वाटर होल्ड नहीं हुआ है दोस्तों, और सॉयल बहुत ही अच्छे हैं दोस्तों। तो आपका भी सॉयल वैसे ही होना चाहिए दोस्तों। तो आपको अगर सॉयल बनाना है, आपको प्लांट लगाना है, तो आप मेरा वीडियो है, वीडियो देख सकते हैं दोस्तों। सॉयल के ऊपर भी मेरा वीडियो है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आप लोगों को लिंक, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं दोस्तों। और आपकी प्लांट में अगर फ्लावर नहीं खिल रहा है तो मेरा वीडियोस को आप फॉलो कीजिए, देखिए, बार-बार देखिए, और उसी हिसाब से आप अगर केयर करेंगे तो आपका प्लांट में भी अच्छे फ्लावर आएंगे दोस्तों।
अभी बारिश होने के कारण मैं इस प्लांट को नीचे लेकर आया हूँ, पोर्च में लेकर आए हैं दोस्तों, ताकि मैं वीडियो बना सकूँ। बाहर बारिश हो रहा है तो मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, इसलिए मैं नीचे लेकर आया दोस्तों। और September महीना में आप केयर के बारे में बिना जाने कोई गलती ना कर ले, इसलिए मैं इस वीडियो को लेकर आए हैं। सबसे पहले अपने को क्या करना है, कैसे केयर करना है September महीने में, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों, नीचे से आते हैं अपन। नीचे अगर कोई देखिए बीट्स है, ग्रास है, अननेसरी प्लांट्स है, उसको सबसे पहले अपने को रिमूव करना है। ये देखिए, सबसे पहले तो साफ करना है अपने को। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर उठेंगे अपन। ऊपर देखना है आपकी प्लांट में कहीं पेस्ट या इंसेक्ट या फंगस का अटैक तो नहीं है, या कोई लीफ डैमेज तो नहीं हुआ है, कोई लीफ इन्फेक्टेड तो नहीं है, तो उसको आप रिमूव करेंगे सबसे पहले। देखिए दोस्तों, मेरा प्लांट में भी एक आध लीफ है जो कि डैमेज हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों, इस प्लांट की जो लीफ है, इस लीफ को ऐसे कट कर देंगे। आपको एक शार्प नाइफ लेना है और नहीं तो एक सीजर लेना है, जिससे आप कट कर देंगे और आप अपना हाथ से बिल्कुल उसको रिमूव नहीं करेंगे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हाथ से अगर करेंगे तो उसमें फंगस लग जाएगा। और कोई लीफ अगर पीले हो जाते हैं, येलो हो जाते हैं, तो उसको भी आप रिमूव कर दीजिए दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, येलो हुआ है तो इसको भी रिमूव कर दिया। ये आपको मैनुअली रिमूव करना है दोस्तों, क्योंकि ये प्लांट एक ऐसा प्लांट है, इसमें अगर कोई भी कचरा होता है या कोई इन्फेक्टेड पार्ट्स होता है तो पूरा प्लांट बीमार हो जाते हैं। इसलिए अपने को अच्छा से साफ सफाई रखना है दोस्तों। उसके बाद इस प्लांट को September महीना से आपको टोटल फर्टिलाइज़र देना बंद करना है दोस्तों। टोटल फर्टिलाइज़र देना बंद करना है। तो आपका मन में क्वेश्चन आ सकता है, ये इतना अच्छा फ्लावर आ रहा है और अभी अगर फर्टिलाइज़र नहीं देंगे तो ये फ्लावर खिलेगा क्या नहीं। ये फ्लावर तो खिल जाएंगे, क्योंकि ये जो सॉयल है, सॉयल में अभी तक जो न्यूट्रिशन दिए थे पूरा न्यूट्रिशन ख़त्म नहीं हुआ है, आपको ध्यान रखना है। ये सॉयल में पहले से न्यूट्रिशन देते हैं, उसके बाद अपन हर महीना में दो बार, एक महीना में दो बार न्यूट्रिशन देते हैं, तो इस प्लांट के लिए न्यूट्रिशन पर्याप्त मात्रा में है दोस्तों। तो आपने को अभी कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देना है, इसको ध्यान रखिएगा। आपको सिर्फ पेस्ट और फंगस के बारे में ध्यान रखना है। पेस्ट के लिए आपको जो पेस्टिसाइड देना है उसके बारे में भी मैं बता दूंगा, और एंटी फंगल देना है वो भी मैं बताऊंगा दोस्तों। लेकिन आप गलती से भी इसको फर्टिलाइज़र अगर दे दिया है तो आपको विंटर सीजन में जाके इस प्लांट से फ्लावर बिल्कुल नहीं मिलेंगे और मिलेंगे भी तो उसका बहुत ही कम क्वांटिटी में मिलेंगे, ह्यूज क्वांटिटी में नहीं मिलेंगे और इस प्लांट का ग्रोथ ज़्यादा नहीं आएगा दोस्तों। अभी आपको इस प्लांट को dormancy के लिए लेके जाना है। Dormancy मतलब रेस्ट पीरियड के लिए लेके जाना है। जब प्लांट का रेस्ट पीरियड होता है उस प्लांट में प्लांट को खाना नहीं खिलाया जाता, इसलिए अपन फर्टिलाइज़र प्रोवाइड नहीं कराएंगे इस प्लांट को। आप लिक्विड फर्टिलाइज़र से थे, लिक्विड फर्टिलाइज़र से और जो ग्रानुल्स फर्टिलाइज़र है, स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र, कोई भी फर्टिलाइज़र ए टू जेड इसमें नहीं देना है। अपने को सिर्फ देखना है इसको कोई फंगस या पेस्ट अटैक ना कर पाए, इसको सिर्फ अपने को देखना है दोस्तों। तो इसलिए मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, मैं एंटी फंगल पाउडर इसमें स्प्रे करूंगा दोस्तों। मेरे पास नागार्जुना कंपनी का देखिए कम्बी प्लस कार्बेंडाजिम बारह परसेंट और मैंकोजेब सिक्सटी थ्री परसेंट है दोस्तों। ये देखिए अपने को हमेशा ध्यान रखना है, आप कम्बी प्लस ले या साफ ले उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अच्छी कंपनी होना चाहिए। नागार्जुना अच्छी कंपनी है दोस्तों। तो कम्बी प्लस नाम है इसका और carbendazim twelve percent plus mancozeb sixty three percent, ये दो कॉम्बिनेशन मैं हमेशा यूज़ करता हूँ। ये दोनों कॉम्बिनेशन क्या होता है, एक सिस्टमिक और एक कॉन्टैक्ट फंजीसाइड होता है दोस्तों। तो कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक फंजीसाइड के ऊपर से मैं एक और अलग से वीडियो बना दूंगा दोस्तों। तो देखिए इसको दो ग्राम लेंगे, एक लीटर पानी में दो ग्राम लेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों एक लीटर बॉटल ले लिया मैंने और ये देखिए दो ग्राम क्वांटिटी में मैंने ले लिए हैं पाउडर। ये देखिए ये पाउडर, इसकी कलर ऐसा है। तो इस बॉटल में आप डाल लेते हैं इस पाउडर को दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इस बॉटल में मैंने ले लिए हैं दो ग्राम। आप इसको डिज़ोल्व कर लेते हैं और रेडी कर लेते हैं बॉटल को दोस्तों। आप स्प्रे करेंगे, देखिए दोस्तों ऐसे करके अपने को अच्छा से स्प्रे करना है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर बारिश हो रहा है उस जिस टाइम उस टाइम आप स्प्रे नहीं करेंगे, क्योंकि बारिश के टाइम आप अगर, अगर स्प्रे करेंगे तो ये आपका जो फंजीसाइड है सब धुल जाएंगे और कोई भी इफेक्ट नहीं होगा दोस्तों। इसलिए अपने को ध्यान रखना है, जिस टाइम धूप निकले उस टाइम आप स्प्रे कीजिएगा और स्प्रे करने के चार घंटा बाद तक रेनफॉल नहीं होना चाहिए, बारिश नहीं होना चाहिए दोस्तों। चार घंटा तक अगर बारिश नहीं होंगे तो आपका जो पेस्टिसाइड है या फंजीसाइड है, वो आपका काम करेगा और नहीं तो काम नहीं करेगा दोस्तों। ऐसे करके अपने को पूरे प्लांट में अच्छा से स्प्रे कर देना है दोस्तों। ये देखिए, मैंने बहुत ही अच्छा से स्प्रे कर दिया है। ऐसे ही करके आप लोगों को स्प्रे करना है दोस्तों। और अभी ठीक दस दिन अंतर से एक बार स्प्रे करना है दोस्तों। दस दिन अंतर से एक बार स्प्रे करना है और बीच में भी कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देना है और ठीक दस दिन अंतर से एक बार अपने को पेस्टिसाइड स्प्रे करना है ठीक चार दिन बाद। एंटी फंगल देने के ठीक चार दिन बाद एक बार रोगर देंगे या टफगर, टाटा कंपनी का टफगर आता है, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, टाटा कंपनी का है टफगर, जिसमें डाईमेथोएट थर्टी परसेंट ई रहते हैं। ये थर्टी परसेंट डाईमेथोएट है दोस्तों। आपको दो एम एल लेके एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इस प्लांट को ठीक चार दिन बाद अप्लाई करना है, स्प्रे करना है दोस्तों। अच्छा से स्प्रे कीजिएगा। और ऐसे ही ठीक दस दिन में एक बार पेस्टिसाइड, दस दिन में एक बार फंजीसाइड अपने को अप्लाई करना है दोस्तों। और जहाँ जहाँ पर अगर छूट जाते हैं उस जगह पर भी अच्छा से देख के आपको स्प्रे करना है दोस्तों। आप अगर अच्छा से स्प्रे नहीं करेंगे तो आपका प्लांट इन्फेक्टेड हो सकता है और आपका प्लांट से आगे फ्लावर हो सकता है आपको ना मिले। इसलिए आपको केयर अच्छा से करना है। rose Plant के लिए तो खास करके अच्छा से केयर करना ही होता है दोस्तों, तब जाके rose Plant अच्छा ग्रो होता है और फ्लावरिंग करते हैं दोस्तों। और इसके बाद October महीना में अपने को क्या करना है उसके बारे में मैं फिर वीडियो लेकर आऊँगा October महीना में। ये हर महीना की rose फ्लावर plant care का वीडियोज़ है, इसको आप फॉलो कीजिएगा हर मंथ, तो आपका प्लांट बहुत ही अच्छा होगा दोस्तों। आज यही तक ही है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा है, और अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। साथ में बेल आइकन दबा देना। और मैं लेकर आऊँगा आप लोगों के साथ नेक्स्ट टाइम और अच्छे वीडियोस। Thank for watching.